Hello everyone, once again welcome to our channel beat the NEET. कैसे हैं बच्चों आप सभी लोग? I hope कि अब आप लोग और अच्छे से पढ़ाई कर पा रहे होंगे, क्योंकि अब सर्दी थोड़ी कम हो चुकी है। तो जाहिर सी बात है कि अब आपको पढ़ने के लिए ज़्यादा टाइम मिल रहा होगा और अब आप लोग अपनी पढ़ाई को और तेज़ी से अपने रिवीजन को बढ़ा पा रहे होंगे। आप लोग मेरे वन मिनट biology के वीडियोस I hope कि ज़रूर देखते होंगे बच्चों। ये शॉर्ट्स हैं जिनको मैं पीवाईक्यू बेस्ड टॉपिक पर ही बनाती हूँ, जो क्वेश्चन बार बार आपके एग्जाम में, NEET एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, उन्हीं टॉपिक्स को मैं रिकॉर्ड करके आपको एक मिनट के अंदर पूरे कॉन्सेप्ट को मैंने बताया हुआ है। मैंने डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दिया हुआ है, ऊपर आई बटन में भी आपको यहाँ पे इसका लिंक दिख जाएगा। तो आप लोग जा कर के जिन्होंने नहीं देखे हैं प्लीज़ उन्हें जा कर के देखें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। बहुत जल्द ही मैं आप लोगों के लिए एक नए तरह के शॉर्ट्स लाने वाली हूँ जो आपकी तैयारी को एक बार फिर से बूस्ट करने वाले हैं और आपको उन्हें देख करके बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ होगी जिससे आप लोगों के बिना टाइम को ज़्यादा इन्वेस्ट किए आपको एट दैट मोमेंट ओनली वो कम्प्लीटली चीज़ें रिवाइज होंगी। तो चलिए वेट करते हैं कि वो कौन से शॉर्ट्स आने वाले हैं। ये थोड़ा सा सरप्राइज़ है। वैसे आज मैं करने वाली हूँ आप लोगों के साथ में audiobook class 11 की चैप्टर 17 respiration चैप्टर आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। ये चैप्टर हम लोग पूरा एक ही audiobook में कंप्लीट करेंगे। यूजुअली मैं आप लोगों को एक ही audiobook में पूरे पूरे चैप्टर प्रोवाइड करती हूँ, जिससे कि आपको रिवीजन करना आसान रहे। इसके बाद मैं जल्द ही आप लोगों के साथ में ट्वेल्थ की audiobook भी कंप्लीट करके दोनों की ही audiobook की एक कंपाइल्ड वीडियो आप लोगों को जल्दी ही प्रोवाइड करूँगी। सो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और जल्दी से अपनी आज की audiobook को स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो को शुरू करने से पहले I hope कि आप लोगों को ये हेल्प ज़रूर करते हैं, तो आप लोग इसे लाइक ज़रूर करिएगा और अगर चैनल पे आप मेरे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब आप लोगों को बार बार यहाँ से रिवीजन के लिए आते रहना पड़ेगा। नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलिएगा, अदरवाइज़ किसी भी नए वीडियो का आपके पास में नोटिफिकेशन नहीं जाएगा और आपको पता नहीं चलेगा। तो चलिए अब फाइनली स्टार्ट करते हैं अध्याय सत्रह, श्वसन और गैसों का विनिमय। जैसा कि आप पहले पढ़ चुके हैं, सजीव पोषक तत्वों जैसे ग्लूकोज को तोड़ने के लिए oxygen का परोक्ष रूप से उपयोग करते हैं, जिससे विभिन्न क्रियाओं को संपादित करने के लिए आवश्यक ऊर्जा प्राप्त होती है। उपरोक्त अपचयी क्रियाओं में carbon dioxide भी मुक्त होती है, जो हानिकारक है। इसलिए यह आवश्यक है कि कोशिकाओं को लगातार O2 उपलब्ध कराई जाए और CO2 को बाहर मुक्त किया जाए। वायुमंडलीय O2 और कोशिकाओं में उत्पन्न CO2 के आदान प्रदान या विनिमय की इस प्रक्रिया को हम श्वसन या फिर breathing, सामान्यतया respiration कहते हैं। अपने हाथों को अपने सीने पर रखिए। आप सीने को ऊपर नीचे होते हुए अनुभव कर सकते हैं। आप जानते हैं कि यह श्वसन के कारण है। हम श्वास कैसे लेते हैं, इस अध्याय के निम्नलिखित खंडों में श्वसन अंगों और श्वसन की क्रिया विधि का वर्णन किया गया है।
17.1 श्वसन के अंग। प्राणियों के विभिन्न वर्गों के बीच श्वसन की क्रियाविधि उनके निवास और संगठन के अनुसार बदलती है। निम्न कशेरुकी जैसे स्पंज, सिलेंट्रेटा, चपटे कृमि आदि O2 और CO2 का आदान प्रदान अपने शरीर, सारे शरीर की सतह से सरल विसरण द्वारा करते हैं। केंचुए अपनी आर्द्र क्यूटिकल को श्वसन के लिए उपयोग करते हैं। कीटों के शरीर में नलिकाओं का एक जाल होता है जिनसे वातावरण की वायु का उनके शरीर में विभिन्न स्थान पर पहुंचती है ताकि कोशिकाएं सीधे गैसों का आदान प्रदान कर सकें। जलीय आर्थ्रोपोडा तथा मोलस्का में श्वसन विशेष संवहनी संरचना क्लोम या फिर गिल के द्वारा होता है, जबकि स्थलचर प्राणियों में श्वसन विशेष संवहनी थैली फेफड़े द्वारा होता है। कशेरुकों में मछलियां क्लोम या गिल द्वारा श्वसन करती हैं, जबकि एम्फीबिया में यानी उभयचर सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी लंग्स के थ्रू श्वसन करते हैं। उभयचर जैसे मेढक अपनी आर्द्र त्वचा द्वारा भी श्वसन करते हैं। स्तनधारियों में एक पूर्ण विकसित श्वसन प्रणाली होती है। 17.1.1 मानव श्वसन तंत्र। हमारे एक जोड़ी बाह्य नासा द्वार होते हैं जो होठों के ऊपर बाहर की तरफ खुलते हैं। ये नासा मार्ग द्वारा नासा कक्ष तक पहुंचते हैं। नासा कक्ष ग्रसनी में खुलते हैं। ग्रसनी आहार और वायु दोनों के लिए उभयनिष्ठ मार्ग है। ग्रसनी कंठ द्वारा श्वास नली में खुलती है। कंठ एक उपास्थिमय पेटिका है जो ध्वनि उत्पादन में सहायता करती है, इसलिए इसे ध्वनि पेटिका भी कहा जाता है। कंठ एक उपास्थिमय पेटिका है जो ध्वनि उत्पादन में सहायता करती है, इसलिए इसे ध्वनि पेटिका भी कहा जाता है। भोजन निगलते समय घाटी एक पतली लोचदार यानी एपिग्लॉटिस जिसे कहते हैं से ढक जाती है, जिससे आहार ग्रसनी से कंठ में प्रवेश ना कर सके। श्वास नली एक सीधी नलिका है जो वक्ष गुहा के मध्य तक पांचवी वक्षीय कशेरुकी तक जाकर दाईं और बाईं ओर दो प्राथमिक श्वसनियों में विभाजित हो जाती है। प्रत्येक श्वसनी कई बार विभाजित होते हुए द्वितीयक एवं तृतीयक स्तर की श्वसनी श्वसनिका और बहुत पतली अंतस्थ श्वसनिकाओं में समाप्त होती है। श्वास नली प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक श्वसनी तथा प्रारंभिक श्वसनिकाएं अपूर्ण उपास्थिल वलयों से आलंबित होती है। प्रत्येक अंतस्थ श्वसनिका बहुत सारी पतली अनियमित भित्ति युक्त वाहिकायित थैली जैसी संरचना कूपिकाओं में खुलती है, जिसे वायु कूपिका कहते हैं। श्वसनी श्वसनिकाओं और कूपिकाओं का शाखित जाल लंग्स की रचना करते हैं। चित्र 7.1। हमारे दो फेफड़े हैं जो एक द्विस्तरीय प्लूरा से ढके रहते हैं और जिनके बीच प्लूरल फ्लूइड फिल होता है। ये फेफड़े की सतह पर घर्षण को कम करता है। बाहरी फुफ्फुसावरणी झिल्ली वक्षीय परत के निकट संपर्क में रहती है, जबकि आंतरिक झिल्ली फेफड़े की सतह के संपर्क में होती है। बाह्य नासारंध्र से अंतस्था श्वसनिकाओं तक का भाग चालन भाग, जबकि कूपिकाएं एवं उनकी नलिकाएं श्वसन तंत्र का श्वसन या विनिमय भाग गठित करती हैं। चालन भाग वायुमंडलीय वायु को कूपिकाओं तक संचारित करता है, इसे बाहरी कणों से मुक्त करता है और आर्द्र करता है तथा वायु को शरीर के तापक्रम तक लाता है। विनिमय भाग रक्त एवं वायुमंडलीय वायु के बीच O2 और CO2 का वास्तविक विसरण स्थल है।
फेफड़े वक्ष गुहा में स्थित होते हैं, जो शारीरता एक वायुरोधी कक्ष है। वक्ष गुहा कक्ष पृष्ठ में कशेरुक दंड, अधर भाग में उरोस्थि, पार्श्व में पसलियों और नीचे से गुंबदाकार यानी डायाफ्राम द्वारा बनता है। वक्ष में फेफड़ों की शारीरिक व्यवस्था ऐसी होती है कि वक्ष गुहा के आयतन में कोई भी परिवर्तन फेफड़े की गुहा में प्रतिबिंबित हो जाएगा। श्वसन के लिए एक ऐसी व्यवस्था आवश्यक है। आप यहाँ 17.1 डायग्राम देख सकते हैं। श्वसन में निम्नलिखित चरण सम्मिलित हैं। नंबर वन, श्वसन या फुफ्फुसी संवातन, जिससे वायुमंडलीय वायु अंदर खींची जाती है और CO2 से भरपूर कूपिका की वायु को बाहर मुक्त किया जाता है। कूपिका झिल्ली के आर पार गैसों O2 और CO2 का विसरण होता है। रुधिर द्वारा गैसों का परिवहन होता है। रुधिर और ऊतकों के बीच O2 और CO2 का विसरण होता है। अपचयी क्रियाओं के लिए कोशिकाओं द्वारा O2 का उपयोग और उसके फलस्वरूप CO2 का उत्पन्न होना। 17.2 श्वसन की क्रियाविधि। श्वसन में दो चरण सम्मिलित हैं। अंतःश्वसन, जिसके दौरान वायुमंडलीय वायु को अंदर खींचा जाता है। निश्वसन, जिसके द्वारा फुफ्फुसी वायु को बाहर मुक्त किया जाता है। वायु को फेफड़ों के अंदर ले जाने के लिए फेफड़ों एवं वायुमंडल के बीच दाब प्रवणता निर्मित की जाती है। अंतःश्वसन तभी हो सकता है जब वायुमंडलीय दाब से फेफड़ों की वायु का दाब कम हो, अर्थात फेफड़ों का दाब वायुमंडलीय दाब के सापेक्ष कम होता है। इस तरह निश्वसन तब होता है जब आंतर फुफ्फुसी दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। डायाफ्राम और एक विशिष्ट पेशी समूह पसलियों के बीच स्थित बाह्य एवं अंता अंतरापर्शुक इंटरकॉस्टल मसल्स जिन्हें कहते हैं, इस तरह की प्रवणताएं उत्पन्न करते हैं। अंतःश्वसन डायाफ्राम के संकुचन से प्रारंभ होता है, जो अग्र पश्च यानी एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस से वक्ष गुहा का आयतन बढ़ा देता है। बाह्य अंतरापर्शुक पेशियों का संकुचन पसलियों और उरोस्थि को ऊपर उठा देता है, जिससे पृष्ठाधार अक्ष डोर्सोवेंट्रल एक्सिस में वक्ष गुहा कक्ष का आयतन बढ़ जाता है। वक्ष गुहा के आयतन के किसी प्रकार से भी हुई वृद्धि के कारण फुफ्फुस के आयतन में भी समान वृद्धि होती है। ये समान तरह की वृद्धि फुफ्फुसी दाब को वायुमंडलीय दाब से कम कर देती है, जिससे बाहर की वायु बलपूर्वक फेफड़ों के अंदर आ जाती है, अर्थात अंतःश्वसन की क्रिया होती है। डायाफ्राम और अंतरापर्शुक पेशियों का शिथिलन यानी रिलैक्सेशन डायाफ्राम और उरोस्थि को उनके सामान्य स्थान पर वापस कर देता है और वृक्षीय आयतन को घटा देता है, जिससे फुफ्फुसी आयतन भी घट जाता है। इसके परिणाम स्वरूप अंतर फुफ्फुसी दाब वायुमंडलीय दाब से थोड़ा अधिक हो जाता है, जिससे फेफड़ों की हवा बाहर निकल जाती है, अर्थात निश्वसन हो जाता है। चित्र 17 पॉइंट बा, ये आप पहले आ देखिए, ये आपका 17.2 बा।
हम अपनी अतिरिक्त उदरीय पेशियों की सहायता से अंतःश्वसन और निःश्वसन की क्षमता को बढ़ा सकते हैं। औसतन एक स्वस्थ मनुष्य प्रति मिनट 12 से 16 बार श्वसन करता है। श्वसन गतिविधि में यो में सम्मिलित गतिविधियों में सम्मिलित वायु के आयतन का आकलन स्पायरोमीटर की सहायता से किया जा सकता है, जो फुफ्फुसी कार्यकलापों का नैदानिक मूल्यांकन करने में सहायक होता है। 17.2.1 श्वसन संबंधी आयतन और क्षमताएं। टाइडल वॉल्यूम, ज्वारीय आयतन। सामान्य श्वसन क्रिया के समय प्रतिश्वास अंतःश्वासित या निश्वासित वायु का आयतन यह लगभग 500 ml होता है, अर्थात स्वस्थ मनुष्य लगभग 6000 से 8000 ml वायु प्रति मिनट की दर से अंतःश्वासित या निश्वासित कर सकता है। अंतःश्वसन सुरक्षित आयतन इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, वायु आयतन की वह अतिरिक्त मात्रा जो एक व्यक्ति बलपूर्वक अंतःश्वासित कर सकता है, यह औसतन 2500 ml से 3000 ml होता है। निःश्वसन सुरक्षित आयतन एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, वायु आयतन की वह अतिरिक्त मात्रा है जो एक व्यक्ति बलपूर्वक निश्वासित कर सकता है, औसतन यह 1000 ml से 1100 ml होती है। अवशिष्ट आयतन रेजिडुअल वॉल्यूम, वायु का वह आयतन जो बलपूर्वक निश्वसन के बाद भी फेफड़ों में शेष रह जाता है, इसका औसत 1100 ml से 1200 ml होता है। ऊपर वर्णित कुछ श्वसन संबंधी आयतनों को जोड़कर फुफ्फुसी क्षमताएं, फुफ्फुसी धारिताएं निकाली जा सकती हैं, जिनका नैदानिक उद्देश्यों में उपयोग किया जा सकता है। अंतःश्वसन क्षमता सामान्य निश्वसन उपरांत वायु की कुल मात्रा जो एक व्यक्ति अंतःश्वासित कर सकता है, इसमें ज्वारीय आयतन तथा अंतःश्वसन सुरक्षित आयतन सम्मिलित हैं। टीवी प्लस आईआरवी। निःश्वसन क्षमता एक्सपायरेटरी कैपेसिटी, सामान्य अंतःश्वसन उपरांत वायु की कुल मात्रा आयतन जिसे एक व्यक्ति निश्वासित कर सकता है, इसमें ज्वारीय आयतन और निश्वसन सुरक्षित आयतन सम्मिलित होते हैं। टीवी प्लस ईआरवी। क्रियाशील अवशिष्ट क्षमता फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी एफआरसी, सामान्य निश्वसन उपरांत वायु की वह मात्रा जो फेफड़ों में शेष रह जाती है, इसमें निश्वसन सुरक्षित आयतन और अवशिष्ट आयतन सम्मिलित होते हैं। ईआरवी प्लस आरवी। जैव क्षमता वाइटल कैपेसिटी, बलपूर्वक निश्वसन के बाद वायु की वह अधिकतम मात्रा जो एक व्यक्ति अंतःश्वासित कर सकता है, इसमें ईआरवी, टीवी और आईआरवी सम्मिलित है, अथवा वायु की वह अधिकतम मात्रा जो एक व्यक्ति बलपूर्वक अंतःश्वसन के बाद निश्वासित कर सकता है। फेफड़ों की कुल क्षमता टोटल लंग कैपेसिटी टीएलसी, बलपूर्वक निश्वसन के पश्चात फेफड़ों में समायोजित वायु की मात्रा, इसमें आरवी, ईआरवी, टीवी और आईआरवी सम्मिलित हैं, यानी जैव क्षमता प्लस अवशिष्ट क्षमता। 17.3 गैसों का विनिमय। कूपिकाएं गैसों के विनिमय के लिए प्राथमिक स्थल होती हैं। गैसों का विनिमय रक्त और ऊतकों के बीच भी होता है। इन स्थलों पर O2 और CO2 का विनिमय दाब अथवा सांद्रता प्रवणता के आधार पर सरल विसरण द्वारा होता है। गैसों की घुलनशीलता के साथ साथ विसरण में सम्मिलित झिल्लियों की मोटाई भी विसरण की दर को प्रभावित करने वाले कुछ महत्वपूर्ण घटक हैं। यहाँ पे आप 17.3 डायग्राम देख सकते हैं।
गैसों के मिश्रण में किसी विशेष गैस की दाब में भागीदारी को आंशिक दाब कहते हैं और उसे oxygen तथा carbon dioxide के लिए क्रमशः PO2 तथा PCO2 द्वारा दर्शाते हैं दर्शाते हैं। वायुमंडलीय वायु और दोनों विसरण स्थलों में इन दो गैसों के आंशिक दाब तालिका 17.1 तथा चित्र 17.3 में दिखाए गए हैं। सारणी में दिए गए आंकड़े स्पष्ट रूप से कूपिकाओं से रक्त और रक्त से ऊतकों में oxygen के लिए सांद्रता प्रवणता का संकेत देते हैं। इसी प्रकार CO2 के लिए विपरीत दिशा में प्रवणता दर्शाई गई है, अर्थात ऊतकों से रक्त और रक्त से कूपिकाओं की तरफ। चूँकि CO2 की घुलनशीलता O2 की घुलनशीलता से 20 से 25 गुना अधिक होती है, अंतः विसरण झिल्लिका में से प्रति इकाई आंशिक दाब के अंतर की विसरित होने वाली CO2 मात्रा O2 की तुलना में बहुत अधिक होती है। विसरण झिल्लिका मुख्य रूप से तीन स्तरों की बनी होती है, तथा कूपिका की पतली शल्की उपकला, कूपिकाओं की कोशिकाओं की अंतःकला और उनके बीच स्थित आधारी तत्व जो कि पतली आधारी झिल्लिका की बनी होती है तथा सहायक शल्की उपकला आधारी झिल्लिका और रक्त कोशिकाओं की अंतःकला की एकल परत द्वारा घिरी रहती है। फिर भी इनकी कुल मोटाई एक मिलीमीटर से बहुत कम होती है। इसलिए हमारे शरीर में सभी कारक O2 की कोशिकाओं से ऊतकों और CO2 के ऊतकों से कोशिकाओं में विसरण के लिए अनुकूल होते हैं। 17.4 गैसों का परिवहन, transport of gases. O2 और CO2 के परिवहन का माध्यम रक्त होता है। लगभग संतानवे प्रतिशत O2 का परिवहन रक्त में लाल रक्त कणिकाओं द्वारा होता है। शेष तीन प्रतिशत O2 का प्लाज्मा द्वारा घुल्य अवस्था में होता है। लगभग 20 से 25 प्रतिशत CO2 का परिवहन लाल रक्त कणिकाओं द्वारा होता है, जबकि 70 प्रतिशत का बाइकार्बोनेट के रूप में अभिगामित होती है। लगभग 7 प्रतिशत CO2 plasma द्वारा घुल्य अवस्था होता है। 17.4.1 oxygen का परिवहन। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कणिकाओं में स्थित एक लाल रंग का लौहयुक्त वर्णक है। हीमोग्लोबिन के साथ उत्क्रमणीय ढंग से बंद कर oxygen ऑक्सी हीमोग्लोबिन का गठन कर सकता है। प्रत्येक हीमोग्लोबिन अणु अधिकतम चार अणुओं, चार oxygen अणुओं के वहन कर सकते हैं। हीमोग्लोबिन के साथ oxygen का बंधना प्राथमिक तौर पर O2 के आंशिक दाब से संबंधित है। CO2 का आंशिक दाब, हाइड्रोजन आयन सांद्रता और तापक्रम कुछ अन्य कारक हैं जो इस बंधन को बाधित बाधित कर सकते हैं। हीमोग्लोबिन की oxygen से प्रतिशत संतृप्ति को PO2 के सापेक्ष आलेखित करने पर सिग्माब वक्र यानी सिग्मॉइड कर्व प्राप्त होता है। इस वक्र को वियोजन वक्र कहते हैं, जो हीमोग्लोबिन से O2 बंधन को प्रभावित करने वाले PCO2, H ion सांद्रता आदि घटकों के अध्ययन में अत्यधिक सहायक होता है। चित्र 17.5 यहाँ पे आप देख सकते हैं सिग्मॉइड कर्व। कूपिकाओं में जहाँ उच्च PO2, निम्न PCO2, कम H ion सांद्रता और निम्न तापक्रम होता है, वहाँ ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनने के लिए ये सभी घटक अनुकूल साबित होते हैं, जबकि ऊतकों में निम्न PO2, उच्च PCO2, उच्च H ion सांद्रता और उच्च तापक्रम की स्थितियाँ ऑक्सी हीमोग्लोबिन से oxygen के वियोजन के लिए अनुकूल होती हैं।
इससे स्पष्ट है कि O2 हीमोग्लोबिन से फेफड़ों की सतह पर बंधता है और ऊतकों में वियोजित हो जाती है। प्रत्येक 100 ml ऑक्सीजनित रक्त सामान्य शरीर क्रियात्मक स्थितियों में ऊतकों को लगभग 5 ml O2 प्रदान करता है। 17.4.2 carbon dioxide का परिवहन। carbon dioxide हीमोग्लोबिन द्वारा कार्बामिनो हीमोग्लोबिन लगभग 20 से 25 प्रतिशत के रूप में वहन की जाती है। ये बंधनीयता CO2 के आंशिक दाब से संबंधित होती है। PO2 इस बंधन को प्रभावित करने वाला एक मुख्य कारक है। ऊतकों में उच्च PCO2 और निम्न PO2 की अवस्था होने से हीमोग्लोबिन से CO2 का बंधन होता है, जबकि कूपिका में जहां PCO2 निम्न और PO2 उच्च होता है, कार्बामिनो हीमोग्लोबिन से CO2 का वियोजन होने लगता है, अर्थात ऊतकों में हीमोग्लोबिन से बंधित CO2 कूपिका में मुक्त हो जाती है। एंजाइम कार्बोनिक एनहाइड्रेज की सांद्रता लाल रक्त कणिकाओं में उच्च और प्लाज्मा में अल्प होती है। इस एंजाइम से निम्नलिखित प्रतिक्रिया दोनों दिशाओं में सुगम होती है। CO2 plus H2O in the presence of carbonic anhydrase, it is forming H2CO3. Again in the presence of carbonic anhydrase, it is forming HCO3 ion plus H ion. ऊतकों में अपचय के कारण PCO2 अधिक होने से CO2 रक्त RBCs और प्लाज्मा में विसरित होती है और HCO3 और H ion बनाती है। कूपिका में PCO2 कम होने से प्रतिक्रिया की दिशा विपरीत हो जाती है, जिससे CO2 और H2O बनते हैं। इस तरह बाइकार्बोनेट के रूप में ऊतक स्तर पर ग्रहित और कूपिका तक परिवाहित carbon dioxide बाहर की तरफ पुनः CO2 के रूप में मुक्त हो जाती है। प्रति 100 ml विऑक्सीजनित रक्त द्वारा कूपिका में लगभग CO2 की 4 ml मात्रा मुक्त होती है। 17.5 श्वसन का नियमन यानी रेगुलेशन ऑफ respiration. मानव में अपने शरीर के ऊतकों की मांग के अनुरूप श्वसन की लय को संतुलित और स्थिर बनाए रखने की एक महत्वपूर्ण क्षमता है। यह नियमन तंत्रिका तंत्र द्वारा संपन्न होता है। मस्तिष्क के मेडुला क्षेत्र में एक विशिष्ट श्वसन लय केंद्र विद्यमान होता है, जो मुख्य रूप से श्वसन के नियमन के लिए उत्तरदायी होता है। मस्तिष्क के पोन्स क्षेत्र में एक अन्य केंद्र स्थित होता है, जिसे श्वास प्रभावी यानी न्यूमोटैक्सिक सेंटर कहते हैं, जो श्वसन लय केंद्र के कार्यों को संयत कर सकता है। इस केंद्र के तंत्रिका संकेत अंतःश्वसन की अवधि को कम कर सकते हैं और इस प्रकार श्वसन दर को परिवर्तित कर सकते हैं। लय केंद्र के पास एक रसोसवंदी वेदी यानी कीमोसेंसिटिव सेंटर लय केंद्र के लिए अतिसंवेदी होता है, जो CO2 और हाइड्रोजन आयनों के लिए अतिसंवेदी होता है। इन पदार्थों की वृद्धि से यह केंद्र सक्रिय होकर श्वसन क्रिया में आवश्यक समायोजन करता है, जिससे ये पदार्थ निष्कासित किए जा सके। एओर्टिक आर्क और कैरोटिड आर्टरी से जुड़ी संवेदी संरचनाएं भी CO2 और H ion सांद्रता के परिवर्तन को पहचान सकते हैं तथा उपचारात्मक कार्यवाही हेतु लय केंद्र को आवश्यक संकेत दे सकते हैं। श्वसन लय के नियमन में oxygen की भूमिका बहुत ही महत्वहीन है। 17.6 श्वसन के विकार यानी रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स। दमा यानी अस्थमा या एज़मा में श्वसनी और श्वसनिकाओं के शोथ के कारण श्वसन के समय घरघराहट होती है तथा श्वास लेने में कठिनाई होती है।
ब्रोंकाइटिस यह श्वसनी की शोथ है जिसके विशेष लक्षण श्वसनी में सूजन तथा जलन है, जिससे लगातार खांसी होती है। एम्फाइसेमा एक चिरकालिक रोग है जिसमें कूपिका भित्ति क्षतिग्रस्त हो जाती है, जिससे गैस विनिमय सतह घट जाती है। धूम्रपान इसके मुख्य कारकों में एक है। व्यवसायिक श्वसन रोग, ऑक्यूपेशनल रिस्पायरेटरी डिसीज डिजीज इस कुछ उद्योगों में विशेषकर जहां पत्थर की घिसाई, पिसाई या तोड़ने का कार्य होता है, वहां इतने धूल कण निकलते हैं कि शरीर की सुरक्षा प्रणाली उन्हें पूरी तरह निष्प्रभावी नहीं कर पाती। दीर्घकालीन प्रभावन शोथ उत्पन्न कर सकता है, जिससे रेशामयता यानी रेशीय ऊतकों की प्रचुरता होती है, जिसमें फलस्वरूप फेफड़ों को गंभीर नुकसान हो सकता है। उन उद्योगों के श्रमिकों को मुखावरण का प्रयोग करना चाहिए। सारांश, कोशिकाएं उपापचयी क्रियाओं के लिए oxygen का उपयोग करती हैं तथा ऊर्जा के साथ carbon dioxide जैसे हानिकारक पदार्थ भी उत्पन्न करती हैं। प्राणियों में कोशिकाओं तक oxygen एवं वहाँ के वहाँ से carbon dioxide को भी बाहर करने के लिए कई तरह की क्रियाविधि विकसित हैं और जिनमें हमारे पास इस क्रिया के लिए एक पूर्ण विकसित श्वसन तंत्र है, जिसके अंतर्गत दो फेफड़े और इनसे जुड़े वायुमार्ग हैं। श्वसन का पहला चरण श्वासन है, जिसमें वायुमंडलीय वायु कूपिकाओं में ली जाती है, अंतःश्वसन, और कूपिकाओं से वायु को बाहर निकाला जाता है, निःश्वसन। ऑक्सीजनित रहित रक्त और कूपिका के बीच O2 और CO2 का विनिमय, इन गैसों का रक्त द्वारा पूरे शरीर में परिवहन, oxygen युक्त रक्त और ऊतकों के बीच O2 और CO2 का विनिमय और कोशिकाओं द्वारा oxygen का उपयोग कोशिकीय श्वसन अन्य सम्मिलित चरण है। अंतःश्वसन और निःश्वसन के लिए वायुमंडल और कूपिका के बीच विशिष्ट अंतरापर्शक पेशियों यानी इंटरकॉस्टल और डायाफ्राम की सहायता से दाब प्रवणता पैदा की जाती है। इन क्रियाओं में सम्मिलित वायु के विभिन्न आयतन को स्पायरोमीटर की सहायता से मापा जा सकता है, जिनका चिकित्सीय या नैदानिक महत्व है। कूपिका एवं ऊतकों में CO2 और O2 का विनिमय विसरण द्वारा होता है। विसरण दर O2, PO2 और CO2 के आंशिक दाब प्रवणता, उनकी घुलनशीलता और विसरण सतह की मोटाई पर निर्भर है। ये कारक हमारे शरीर में कूपिका से oxygen को वे ऑक्सीजनित रक्त में तथा रक्त से ऊतकों में विसरण सुगम बनाते हैं। ये कारक CO2 के अर्थात ऊतकों से कूपिका कूपिका में विसरण के लिए भी अनुकूल होते हैं। Oxygen का मुख्य रूप से ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में परिवहन होता है। कूपिका में जहां PO2 अधिक रहता है, oxygen हीमोग्लोबिन से युग्मित हो जाती है तथा ऊतकों में जहां PO2 कम, PO2 एवं H की सांद्रता अधिक होती है, सरलता से वियोजित हो जाती है। लगभग 70% carbon dioxide का परिवहन कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की सहायता से बाइकार्बोनेट यानी HCO2 के रूप में होता है। 20 से 25% carbon dioxide हीमोग्लोबिन द्वारा कार्बामीनो हीमोग्लोबिन के रूप में वहन की जाती है। ऊतकों में जहां PCO2 उच्च और PO2 निम्न होता है, वहां यह रक्त से युग्मित होता है, जबकि कूपिका में जहां PCO2 और निम्न और PO2 उच्च रहता है, वहां यह रक्त से निष्कासित हो जाती है। श्वसन लय मस्तिष्क के मेड्यूला क्षेत्र स्थित श्वसन केंद्र द्वारा बनाए रखी जाती है। मस्तिष्क के पॉन्स क्षेत्र स्थित श्वास अनुचन श्वास प्रभावी यानी न्यूमोटैक्सिक केंद्र तथा एक रसो संवेदी क्षेत्र श्वसन क्रियाविधि को परिवर्तित कर सकते हैं। और इसी के साथ ही आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया। कैसी लगी आप लोगों को ये ऑडियो बुक? इसे लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ऑडियो बुक में, तब तक के लिए tata, bye bye everyone, just stay tune with me, bye bye.